सब्सक्राइब आज के सेशन में आज देखते हैं आज के ट्यूडर में क्या चल ला है और इससे पहले के सब्सक्राइब का मैं अज शुरू पार फिरसीडट चाहिक है और इसकी कि टोपिक विदे रहो है इस प्रड़ ऐसनिवक जजबा है उसके बारे में बात हो रही है इंडिया और बंग्लादेश के रिश्चन से बात हुद और इंडिया और बंग्लादेश को फोकुस हैं चा जो पहले की partnership है उसके basis पे तो future cooperation जो हो पहले की partnership हो ऐसा तो यह कह रहेंगे जो water sharing agreement जो है कुशियारा का वो preceded मतलब की उसके पहले कौन सा आया था वो था first joint reward commission meeting जो meeting होई है पाना साल में उससे पहले होई थी ठीक है और यह particularly hopeful sign है on resolving water judgment ठीक है and a very contentious contentious नतलब कोई भी ऐसी चीज जिसमें contention हो जिसमें you know dispute हो या disagreement हो ठीक है इसे contentious कहते हैं तो यह पानी share करने का issue है बहुत ही contentious issue है जिसमें लोग सहमत होते हैं और जगरा होता है and likewise ठीक है यह next word is on board जो जब on board की बात आती है on board का मतलब होता है कि special purpose के लिए किसी group या team का part बनाना ठीक है तो यह कह रहा है कि while there has been a smaller agreement on the withdrawal of 1.8296 from the FENI एक छोटा सा agreement हुआ है कम छोटा agreement हुआ है 1.8296 के withdrawal के लिए FENI की तरफ से interim period में जो भी अंतरिम समय चला हुआ है और पहली बार ऐसा है कि जो सेंटर ने bring on board किया है मतलब की आसाम को भी special purpose के लिए शामिल किया है ठीक है और दूसरे north east state से उनको शामिल किया है ठीक है तो यह bring on board का मतलब हो रहा है शामिल करना याद रहेगा ठीक है सब्सक्राइब को मतलब होता है कि something you know which is difficult to solve something which is difficult to comprehend कुछ समझ में आना मुश्किल हो solve करना मुश्किल हो या धूरी-धूरी पे रहे इल्यूड इल्यूड से बना है इल्यूड इल्यूड मतलब होता है भाग जाना तो यह कह रहे है कि जो भी हो यह टीक स्टा है वह रिमेंस इल्यूड वह बना हुआ है मतलब ऐसे चीज़ है जो difficult to solve है और उसको मिल बंगाल को मिल नहीं पा रहा है वैस बंगाल से दूर है solution ऐसा कुछ एक ऐसा पॉइंट जो में सेना ने बहुत बार किया है बुट फरवर्वर्ड किया है ठीक है नेक्स वाल इस टाइम लाइन का मतलब होता है sequence of rated events एक क्या बोलेंगे समय करम कह सकते हैं ठीक है तो यह time rate इसलिए महत्पूर्ण आती है और इसलिए यह resolve करना महत्पूर्ण है next word is footing footing मतलब होता है कोई एक ऐसा हिस्सा जहां पे चाहां पैर रखके secure हो जाए आप लेकिन यहां पर अबिसलिए मतलब नहीं है यहां पे टाइस की बात हो रही है इंडिया और मारंडेज के टाइस की कि वो एक फर्मर्ड फुटिंग पर है फर्मर्ड फुटिंग का मतलब की एक ऐसी जगा पर है जहां पे थोरह ज्यादा पर स्टेबल है तो तुरुत फॉन्डीशन है चुटाइस है और फिर नश्वर्ड इस एडवेंट एडवन का मतलब है कि कोई जब आता है उसे एडवन कहते हैं तो ऐसा कहते है कि एड्वेंट ओफ मॉबाइल टेक्नोलजी इन 2000 तो मॉबाइल टेक्नोलजी जो तो है में आई थी उसके बार नहीं बात हो लिए यह एड्वेंट का मतलब है यहां पर क्या जा रहा है कि जो पॉजिटिव ट्रेंट है टाइज के वापक जाने में तो पॉजिटिव ट्रेंट है ठीक है वह मिस हसीना कि जब दोहनों पावर में आए थी वहां पर वापस जाता है ठीक है और उनका एक तरफा मूब जो है तो शट डाउन टेलर ट्रेंग केंप को खतम करने के लिए और वीस वाटेट क्रिमिलों को हैंड़ों करने के लिए मतलब की यहां पर बात हो रही है किमिस हसीना जो थी उनका खुद का जो इनिशाटिव था कि टेररिटर्निंग कैंप बेंख करना हैं so on and so forth तो उन्होंने खुद अकेले किया था ठीक है बन सकता है यहां पर उनके उपोजिशन का साथ ना मिला उनको छो इनकोई सरकार के उ next one is incumbent, incumbent मतलब होता है किसी की duty है responsibility हो, तो उसे incumbent on somebody कहते हैं, तो यह कहाँ जा रहा है कि यह जो है इनुदेली की responsibility है, कि जिसने इस outcome, ऐसे outcome से benefit पाया है, और relations with around से benefit पाया है, जो कि पहले inimical neighbor था, चीक है, बंगलादेश पहले inimical neighbor था, inimical का मतलब होता है not friendly, you know, hostile, style, तो जिससे friendly relations now, to be equally sensitive to धागा's concerns, तो अब incumbent नुदेली में, नुदेली का, नुदेली की responsibility है, नुदेली की responsibility बनती है, कि वो धागा के concerns से sensitive रहें, ठीक है, मतलब कि धागा के concerns को सुने, समझें, क्या है, उस स्थिति में, जब कि वहाँ बात आती है, कि वहाँ की loading party की leaders comment करते ह हैं, किस चीज़ पर deporting, रोहिना refugees की deport करने पर, deport करना मतलब होता है, behaving in a certain manner, I am really sorry, यहां पर यह मतलब नहीं आएगा, यहां पर मतलब आएगा आपका, वापस लिजाना या ऐसा कुछ, hand over to the authority of another country, यह मतलब आएगा, चिक है, या कंदेश से निकाल देना, चिक है, तो, कहां थे हम लोग, तो new daddy के responsibility पंती है, कि sensitive रहे थाकर के concerns पर, उस स्थिति में, श्थिति में, श्थिति में, श्थिति में, श्थिति में, जब महां के rolling party जो है, वो देश से निकालने, कि रो में comment pass कर रहे हैं, और जो undocumented migrants हैं, उनको termize की तरह compare कर रहे हैं, ठीक है, तो यह ruling party की videos इंडिया के हैं, ठीक है, इंडिया के ही, अमेरिका से अमेशा ने शायद बात कही थी कि, जो migrants है, वो दीमक की तरह हैं, जो देश को खोकला कर रहे हैं, ठीक है, तो citizenship amendment act and more recent references to annexing as it by annexing Bangladesh for Akhan Bharat, और अभी कुछ recent references में आएं कि मगलेदेश को भारत से जोड़ देंगे, Akhan भारत दनाने के लिए, तो इन सब के प्रती New Delhi की responsibility है, कि वो sensitive हो, लंबा sentence है, काफी लंबा sentence, I hope सवाज में आया होगा, कर सवाज में आया होगा है, तो प्लीज कमेंट करिए, I'll try it again to explain it to you, ठीक है, और last word is rhetoric, rhetoric, rhetoric का मतलब होता है, जंपी कोई politician भाषन देता है न, और लुभामनेवादी करता है, और क्या किते हैं, वो जड़ा सजा सजा के बाते करता है, तो उसे rhetoric कहते हैं, ठीक है, याद रहेगा, तो ये कह रहे हैं कि, जो cross border sensitivities है, जो cross, समिंदर शीलता है, इस borders की, ठीक है, वो South Asia में कफी बार run high करती है, ठीक है, ऐसे political rhetoric पर, ऐसी जो political बाती होती हैं, उस पर run high करती है, run high का क्या मतलब है, यहाँ पर, आईए देखते हैं, run high का मतलब इस पर नहीं दिया है, ठीक है, तो, एक बड़ो कि मैं देखी रहे हैं, run high का क्या मतलब होता है, especially strong, ठीक है, तो जब एक group का, group of people होते हैं, उनकी भावनाएं बहुत strong होती हैं, उसे run high कहते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर यह बात ही कि सारी, चुछरों इटी, idiom of phrases होते हैं, यह बहुत important होते हैं, when it comes to reading comprehension, suppose, if you are given this passage, for reading comprehension, and you ask only about the meaning of run high, what would you write, अपको यह जिमांग में आएगा कि यह emotion से connect, यह तो लग रहा है कि, यह उचा दौर्ण है, ऐसा कुछ, लेकिन तो यही पर इन सब की meaning समझना और यास्वाइज जरूरी हो रहाता है, ठीक है, तो यहाँ पर यह कहने का मतलब है, यह cross-porder भी जो सम्मेंदन शीलता है, वो ओफन लोगों के emotion से खेलती है, ऐसे body का rhetoric करके, ठीक है, और यह जरूरी मन जाता है कि New Delhi और धागा जो है, वो अपने future cooperation पर फोकस्ट रहें, ठीक है, और जो कि उनके past partnership पर बनी थी, और जिसे spread of 1971 के नाम से जाहाँ आता है, ठीक है, ठीक है, कैसा रागा, आज का analysis मुझे बताईएगा, खुछ सर्मी ने आएगा, तो मुझे comment section रिमेंशन करिएगा, वीडियो दोबाद की कहुसता है, समझ में आजाए, फिर भी नहीं आता है, तो please comment section रिमेंशन करिएगा, यहां थे अपर सब्सक्राइब करें, तो यहां थे अपर बिसस्क्राइब करें, चलिए, थैक्यों पर वाचिए, बाइ बाइ,